जैसा कि सभी किसान भाई जानते हैं कि आज के बदलते परिप्रेक्ष्य में जो हमारा मशरूम है, वो एक बहुत ही मल्टीपर्पस खाद्य सामग्री के रूप में उपलब्ध होता जा रहा है। और हमारा जो झारखंड का जलवायु है, ये तीनों प्रकार के मशरूम के खेती के लिए उपयुक्त है। अगर हम कहें तो बटन मशरूम और ओस्टर जिसको कि हम ढिंगरी मशरूम कहते हैं, या फिर जो मिल्की मशरूम जिसको हम लोग दूधिया मशरूम कहते हैं, ये की खेती के लिए बिल्कुल ही उपयुक्त है। चूँकि जो बटन मशरूम है, इसकी मार्केट वैल्यू ज़्यादा है, बाज़ार में ज़्यादा प्राइस पर उपलब्ध होता है, तो इसलिए किसान भाई अगर बटन मशरूम की खेती करेंगे तो इससे उनकी आय में ज़्यादा वृद्धि होगी। तो बटन मशरूम की जो वैज्ञानिक खेती है, उसको करने के लिए हमको तीन चार चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। अगर हम देखेंगे इसके कंपैरिजन में, अगर हम देखें ओस्टर मशरूम या फिर ढिंगरी का जो खेती है वो सामान्य तरीके से किया जा सकता है, जबकि थोड़ा सा बटन मशरूम की खेती करना थोड़ा सा कठिन प्रोसीजर है, इसमें थोड़ा सा तकनीकी ज्ञान की ज़रूरत होती है। तो जो बटन मशरूम की खेती है उसको हम सामान्यतः चार चरणों में देखते हैं। पहला चरण जो है हमारा वो होता है हमारा कंपोस्ट का प्रिपरेशन। कंपोस्ट मतलब खाद का प्रिपरेशन जिसपे हम लोग बटन मशरूम को उगाते हैं। दूसरा जो होता है वो होता है स्पॉनिंग। स्पॉनिंग मतलब बिजाई, जिसमें कि हम मशरूम के बीज को डालते हैं। और तीसरा चरण होता है वो होता है हमारा प्रबंधन, की बिजाई से लेके उत्पादन के बीच के जो प्रबंधन होते हैं वो फेज। और सबसे आखिर में होता है हमारा हार्वेस्टिंग, यानी कि उत्पादन का फेज। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं, हम लोग जानना चाहेंगे कि बटन मशरूम के खाद का कैसे प्रिपरेशन करें। तो सामान्यतः जो बटन मशरूम का खाद का प्रिपरेशन होता है वो दो तरीके से होता है। एक होता है लॉन्ग ड्यूरेशन मेथड और दूसरा होता है short duration method. Short duration method में मेनली दो से तीन हफ्ते का समय लगता है और लॉन्ग ड्यूरेशन मेथड में तीन से चार हफ्ते का समय लगता है।